आज की समय में पदलते लाइफस्टाइप और गरत खाने पीने की आदतों की वजह से डाइबिटीज की समस्या से नकेवल बूढे लोग बलकी नौजवान भी परेशान है आज हर दूसरे घर में कोई न कोई देखती डाइबिटीज की बिमारी से ड्रस नजर आता है जिसके कारण उन्हें हर दिन शुगर लेवल चेक करना पड़ता है बोडी में जब बलड शुगर बढ़ने से नस्ट, किड्मी, दिल और आखों के डैमेज होने का खत्रा भी हमेशा बना रहता है जिसे कंट्रोल करना बेहत ज़रूरी है वढ़ना जान पर भी बन सकती है डाइबिटीज की प्रॉबलम को दिन बदिन बढ़ते हुए देखकर आज हम इस बिमारी को कम करने के लिए एक रामबाण इलाज लाए हैं जिसे इस्तमाल करने के कुछ घंटों बाद ही ये बलड शुगर को कम कर देती है जिससे बिपडी हुई कंडीशन पर काबू पाने में भी मदत मिलती है आगी का वीडियो देखने से पहले हमारा चैनल NN Health & Lifestyle अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही कर ले इसके साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूले ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले सेज लीज जिन ही रिशी के पत्ते भी कहा जाता है इन पत्तों को लंबे टाइम से डाइबेटीज के ट्रीटमेंट के तौर पर इस्तमाल किया जा रहा है कही रिशर्च के मताबिक सेज प्लांट एक नैच्रल जड़ी बूटी है इसकी पत्तियां ब्लड शुगर के लेवल को कम करने में काफी मदद करती है एक क्लिनिकल ट्राइल के दौरान असी लोगों को शामिल किया गया था जिनमें डाइबेटीज पाई गयी थी और इस पर कंट्रोल पाना बेहर मुश्किल था जसके बाद रिसर्चर्स ने ये पाया कि दो घंटे के फास्ट के बाद उन लोगों का ब्लड शुगर का लेवल काफी कम हो गया था जहने सेज के पत्तों का अर्ग दिया गया था ये जड़ी बूटी रोसिगले टाइजोन की दवा की तरह ही काम करती है ये डियाबिटी विरोधक दवाई है जो ब्लड शुकर को कम करती है और इंस्टिविति में सुधार करती है इसकी पत्तियां न सिर्फ डियाबिटी बिमारी को कम करने में मदद करती है इसके पत्तियों को खाने से नकिलवल यादधाश तेज होती है बलकि कुछ health diseases जैसे की cold, fever, अस्थमा जैसी बिमारियों को ठीक करने में भी काफी health मिलती है सेज की पॉजे में अंटी ओक्सिजेंट क्वालिटी भी होती है जो कलस्ट्रॉल में बेहत आदेमंध होती है इसके पत्तों के इस्तमाल मुहों और दातों को स्वस्त रखने के लिए भी किया जाता है साथ ही ये depression, cerebral, ischemia और alzheimer से छटकारा दिलाने में भी कारगर है फाइबर के इस्तमाल से वजन को कम किया जा सकता है इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले इसके छिए भी दोटकहाँ हमारे चैनल